पेशवा माधवराव की मृत्यु के पश्चात परंपरा अनुसार उनके छोटे भाई नारायण राव पेशवा बने। मैंने आपको बताया लास्ट क्लास में कि माधवराव की मृत्यु के समय पर उन्होंने अपने चाचा रघुनाथ से वचन लिया था कि वो अगले पेशवा नारायण राव की रक्षा करेंगे, ये उन्होंने वचन दिया था। मगर नारायण राव की हत्या के पीछे भी रघुनाथ राव ही जिम्मेदार थे। क्या स्टोरी है उसके पहले थोड़ा सा इंपॉर्टेंट फैक्ट समझ लेते हैं। नारायण राव दरअसल क्या है कि बालाजी बाजीराव के तीन पुत्रों में सबसे छोटे थे। सबसे बड़े विश्वास राव, फिर माधव राव, फिर नारायण राव। विश्वास राव पानीपत के युद्ध में मारे गए, माधव राव पेशवा सत्रह सौ बहत्तर में मारे गए और फिर उनके बाद में पेशवा बने नारायण राव। नारायण राव पर उनकी माता गोपिकाबाई का बड़ा प्रभाव भी था। नारायण राव हर किसी पर जल्दी विश्वास कर लेते थे, यही उनकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। जब नारायण राव पेशवा बने तो उस समय पर उनकी उम्र बहुत कम थी, ठीक है, मगर उनके जो रिजेंट थे वो उनके चाचा थे रघुनाथ राव। अब उस समय पर मराठा साम्राज्य में नाना फड़नवीस, नाम याद रखना, नाना फड़नवीस और महादजी सिंधिया, महादजी सिंधे, इन दोनों का बड़ा दबाव, प्रभाव और इनका प्रभुत्व था मराठा सेनाओं के और मराठा सरदारों के बीच में। नारायण राव ने उनके चाचा, जो कि उनके संरक्षक भी थे, नारायण राव और उनके चाचा के बीच में भी मतभेद हुए, जिसकी वजह से नारायण राव ने कहा जाता है कि उनको उनके पद से मुक्त कर दिया। और इस बात से नारायण राव की हरकत से रघुनाथ राव बहुत क्रोधित हुए। थोड़े समय ही शासन किया, मतलब पूरे मराठा पेशवाओं में सबसे कम समय तक शासन किया तो किसने किया? नारायण राव ने। आप देखो बहत्तर से तिहत्तर तक, सबसे कम समय तक। फिर क्या हुआ कि ये कुछ कर पाते, कुछ आगे चीजें हो पाती, उसके पहले इस व्यक्ति का जो है इसकी मृत्यु हो गई। कारण यह है कि एक महिला का नाम यहाँ जरूर आपको याद रखना है, खास तौर पे उस आ, महिला आ, का जो आ, जो भूमिका रही वो उनको मारने में भूमिका रही, ठीक है। और उस व्यक्ति का नाम, उस महिला का नाम था आनंदी बाई। नार, पूरी स्टोरी सुनिएगा। दरअसल रघुनाथ राव को जब पद से हटाया तो वो saniwarwada में एक जगह पर रहे, मगर उनको एक तरह से थोड़ा सा घर में नजरबंद की तरह रखा गया।
रघुनाथ राव का एक मित्र था, उसका नाम था सुमेर सिंह गार्दी। सुमेर सिंह गार्दी, जो कि भीलों के कबीले का मुखिया भी था और उसका विश्वास राव के साथ में, नारायण राव के साथ में सॉरी कुछ मतभेद भी थे। सुमेर सिंह गार्दी को उसने एक पत्र लिखा और उस पत्र में ये लिखा गया था कि नारायण राव लाधारा, मतलब नारायण राव को कैद कर दिया जाए। सुमेर सिंह गार्दी कई सारे सैनिकों का मुखिया था और उसकी उसकी सैनिकों उसकी उसके पास एक अच्छी मजबूत सेना भी थी कुछ कबीलों की। सुमेर सिंह गार्दी का ये पत्र, सुमेर सिंह गार्दी को जब ये पत्र भेजा गया रघुनाथ के द्वारा, तो उससे पहले वो आनंदीबाई के हाथ में आया। आनंदीबाई जो कि रघुनाथ राव की पत्नी थी। आनंदीबाई ने इस पत्र में थोड़ा बदलाव किया और उसमें लिखा नारायण राव ला मारा, मतलब नारायण राव को मार दिया जाए। सुमेर सिंह गार्दी के साथ मिलकर के रघुनाथ राव ने और आनंदीबाई ने मिलकर के नारायण राव की हत्या की साजिश रची। तारीख खास तौर पे 30 अगस्त 1773, उस दिन गणेश चतुर्थी का दिन था, गणेश उत्सव का अंतिम दिन था। गणेश उत्सव के दिन पूजा पाठ करके नारायण राव अपने महल की तरफ जा रहे थे। सुमेर सिंह गार्दी उनका पीछा कर रहा था और थोड़ी से एकांत पाके सुमेर सिंह गार्दी ने उनके ऊपर आक्रमण कर दिया। नारायण राव के साथ उनके अपने सिक्योरिटी गार्ड भी थे, मगर वो भी मारे गए। नारायण राव नारायण राव मदद के लिए अपने चाचा की को पुकारता है और उसने एक एक शब्द सुनाई दिया, काका माला बचाओ। ऐसा बोलते बोलते नारायण राव चाचा के कक्ष की तरफ भागा, रघुनाथ राव की तरफ। रघुनाथ राव के सामने ही सुमेर सिंह गार्दी द्वारा उसकी हत्या कर दी गई और उसके शरीर के कई सारे टुकड़े करके, टुकड़े इसलिए किए गए ताकि उनके शरीर की उस बॉडी को जो है दूर ले जाया जाए और पेशवा की पेशवाई से saniwarwada से दूर उसके शरीर की बॉडी को लेकर के गए और उसका अंतिम संस्कार कर दिया गया और उसकी बॉडी के कई सारे पार्ट जो है वो गंग नदी में फेंक दिए गए। दोस्तों, यहाँ एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सुमेर सिंह गार्दी की वजह से, ठीक आनंदीबाई की वजह से नारायण राव का हत्या हुआ। रघुनाथ राव इसके बाद में पेशवा बन गया। मगर जब ये बात लीक हो गई, जब खासतौर पर मराठा संघ में जो सरदार लोग थे, जिनमें नाना फडणवीस है, शिंदे हैं, इन्होंने कहा कि भाई हम इसको पेशवा नहीं मानते, और उन्होंने नारायण राव के बेटे को जो है अगला पेशवा बनाने के लिए बात कही। रघुनाथ राव को पेशवा पद से हटा दिया गया। आनंदीबाई को और सुमेर सिंह गार्दी को इस हत्याकांड का दोषी पाया गया। साथ में उन 50 लोग और थे जिनको इस हत्याकांड का दोषी पाया गया। नारायण राव की हत्या के बदले जो सुमेर सिंह गार्दी था, फिर वो 1775 में उसका आ, एक रहस्यमय तरीके से निधन हो गया। और जो है आनंदीबाई, उन्होंने फिर कर्मकांड किए इस पाप का प्रायश्चित कर करने के लिए और रघुनाथ राव जो है वहां से भाग के अंग्रेजों के पास चला गया। कहते हैं कि नारायण राव की आत्मा saniwarwada में भटकती है। इसका सबूत यह है कि जब बाजीराव द्वितीय पेशवा बने थे तो उन्होंने काका माला बचाओ, काका माला बचाओ नाम के आवाज सुनी और उन्होंने कर्मकांड करवाया था saniwarwada में उस आत्मा से saniwarwada को मुक्त रखने के लिए। तो भूतिया एक जगह है saniwarwada, ऐसा कहा जाता है। तो ये नारायण राव का देहांत और रघुनाथ राव का पेशवा बनना, फिर उसके पेशवा पद से हटाना। अब क्या हुआ कि नारायण राव की मृत्यु के बाद नारायण राव सबसे कम समय में पेशवा रहे, कम, तो उनकी मृत्यु के बाद में रघुनाथ राव रहा, मगर रघुनाथ राव को फिर से हटा दिया गया और अगले पेशवा बने फिर एक साल के बाद माधव नारायण राव। माधव नारायण राव नारायण राव के बहुत अल्पकालीन पुत्र थे, छोटे बेटे थे और तय ये हुआ कि नाना फडणवीस की देखरेख में एक मराठा राज्य की एक काउंसिल बनाई जाएगी जिसे हम बारह भाई काउंसिल कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? बारह भाई काउंसिल। और ये बारह भाई काउंसिल में नाना फडणवीस का बहुत दबदबा था, प्रभाव था और बारह भाई काउंसिल की जो नियुक्ति कर दी गई, ये पेशवा रहे 1774 से 1795 के समय तक। और इस समय पर पूरी सत्ता जो रही वो नाना फडणवीस के हाथ में रही। नाना फडणवीस इसी समय पर पहला आंग्ल मराठा युद्ध भी हुआ था, हम पढ़ेंगे उसके बारे में भी। और रघुनाथ जो है वो अंग्रेजों के पास में भाग करके जाता है, उनके साथ में एक संधि करता है। उस संधि को फिर, उस संधि का वजह से फिर मराठा संघ और अंग्रेजों के बीच में युद्ध होता है और वो पूरे आंग्ल मराठा युद्धों की कहानी हम अगले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। मगर यहाँ ध्यान रखिएगा कि ये पेशवा बने माधव नारायण राव, ठीक है। माधव नारायण राव के बाद में अब उनका जब मृत्यु हो गया तो उनके बाद में अब फिर पेशवा बने थे अंतिम मराठा पेशवा, उनका नाम है बाजीराव सेकंड। anthim maratha पेशवा बाजीराव सेकंड।
फडणवीस जो थे उनको हम कौटिल्य कहते हैं एक तरह से मराठा साम्राज्य का। जब तक वो जिंदा रहे मराठा संघ यूनाइटेड रहा। फडणवीस की मृत्यु के बाद में मराठा शक्ति जो है बाजीराव सेकेंड, दौलतराव सिंधिया और यशवंतराव होलकर के हाथ में रही। और बाजीराव सेकेंड जो थे उनके समय पर मराठा संघ में काफ़ी आपसी संघर्ष देखा गया, काफ़ी। और उस संघर्ष का जो कारण था वो था बाजीराव द्वितीय का अयोग्य होना। अयोग्य होने का मतलब ये होता है बच्चा कि बाजीराव द्वितीय जो थे वो ऐसे व्यक्ति थे जो अपने पिता के प्रयासों से पेशवा तो बन गए, मगर पेशवाई की जिम्मेदारी संभालने की काबिलियत उनके अंदर नहीं थी। वो स्वार्थी किस्म के व्यक्ति थे। ठीक, पेशवा बाजीराव द्वितीय लगभग एक तरह से हम 1795 से 1818 तक ये पेशवा रहे, मगर इनके समय पर मराठा साम्राज्य का विघटन प्रारंभ होता है। इनका सबसे बड़ा जो योगदान रहा वो ये रहा कि पेशवा पद को ताकतवर बनाने का प्रयास इन्होंने किया फिर से, जो कि सरदारों के अधीन था, मगर इन ये मराठा संघ को यूनाइटेड नहीं रख पाए और मराठा साम्राज्य की एकता अखंडता को सबसे गहरी चोट इन्हीं के समय पर लगी। और उसके पीछे कारण था इनके पिता का चरित्र रघुनाथ का। रघुनाथ जो अंग्रेजों से मिल गए थे और अंग्रेजों और मराठों के बीच में लगातार संघर्ष बढ़ता रहा और वो संघर्ष इन्हीं के पुत्र बाजीराव सेकेंड के समय पर अपने चरमोच्च स्थिति तक पहुंचा। प्रधानमंत्री के रूप में नाना फडणवीस जब कार्य कर रहे थे इनके समय पर शुरुआत में, तो उससे वो बड़ी नफरत करते थे, क्योंकि नाना फडणवीस का प्रभाव ज़्यादा था, शक्तियाँ उनके हाथ में ज़्यादा थी। और रेवेंस जो नाना फडणवीस थे उनके प्रति बाजीराव द्वितीय जो है वो घृणा का भाव भी रखते थे। अब नाना फडणवीस के खिलाफ उन्होंने कई सारे काम किए। बाजीराव पेशवा को कायर भी कहा जाता है, विश्वासघात भी विश्वासघाती भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने प्रधानमंत्री नाना फडणवीस के खिलाफ जो है कई बार विश्वासघात किया। मगर अनफॉर्चुनेटली सन 1800 में नाना फडणवीस का देहांत हो गया और फिर जो है बाजीराव सेकंड वो अंग्रेजों से दोस्ती करने लगा और दोस्ती की वजह से अंग्रेजों को मौका मिला मराठा संघ में फूट डालने का और एक बहुत बड़ा क्षेत्र नाना फडणवीस के बाद मृत्यु के बाद बाजीराव ने अंग्रेजों को दान में दे दिया। उस समय पर जो है नाना फडणवीस के देहांत के बाद जसवंतराव होलकर और दौलतराव सिंधे, ये दो लोगों ने मराठा संघ के सबसे प्रमुख सरदार थे और मराठा साम्राज्य में पेशवा यशवंतराव होलकर और जो है दौलत राव सिंधिया, इन तीनों में आपसी मतभेद हुए। मतभेद होने के बाद में ये होता है कि बाजीराव सेकंड ने, अभी हम पढ़ेंगे कि जो होलकर, यशवंतराव होलकर हैं, आ, उनके साथ में कुछ विश्वासघात किया, जिससे पूना और यशवंतराव होलकर के बीच में युद्ध हुआ। युद्ध में पेशवा हार जाता है, पेशवा अंग्रेजों के पास गया और अंग्रेजों के साथ में उसने एक संधि करता है, बसई की संधि, और उसने बसन की संधि छोड़ बसई की संधि करके अंग्रेजों को जो है कई सारा क्षेत्र दे दिया और कई पैसा भी देना स्वीकार किया। इसके बदले में 1801 में बसई की संधि के बाद में बाजीराव द्वितीय और मराठाओं के बीच में एक समझौता होता है। इसमें कहा गया कि बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में एक समझौता होता है, जिसमें बाजीराव द्वितीय को ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में इस बात को स्वीकार किया गया कि बाजीराव द्वितीय जो होगा वो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीनता स्वीकार करेगा। इसके बाद में फिर मराठा साम्राज्य के कई जो दूसरे सरदार थे, चाहे वो सिंधिया थे चाहे होलकर थे, उनका अंग्रेजों के कारण बाद में एक युद्ध हुआ और युद्ध में फिर प्रथम जो जो आंग्ल मराठा युद्ध होता है उस युद्ध में फिर मराठे साम्राज्य पूरी तरह से बिखर जाता है। बाजीराव द्वितीय जब अंतिम रूप से हारा हमारे अंग्रेजों से, तो उस हार के बाद में जो है आ, उसके साथ में एक समझौता होता है और उसकी मृत्यु के बाद पेशवा का पद समाप्त कर दिया गया। उसके पुत्र थे नाना साहब, जिनको बिठूर में भेज दिया गया कानपुर के पास में। और 1818 में एक भीमा कोरेगांव की लड़ाई होती, जो इतिहास में बड़ा चर्चित है, जो भीमा कोरेगांव का युद्ध, जिसमें पेशवा के खिलाफ जो है वो कई दलित समुदाय के लोग भी इस युद्ध में शामिल होते हैं और बाजीराव जो है इस युद्ध के बाद में ही सरेंडर कर देता है। तो पेशवा जो बाजीराव द्वितीय था, पेशवा बाजीराव द्वितीय जो है उसकी मृत्यु के साथ ही मराठा साम्राज्य का ये पेशवाई का पद भी समाप्त हो जाता है। और साथ ही साथ में है ना, तो या एक एक चीज याद रखना, मैंने अभी आपको स्टोरी सुनाई थी कि जो जसवंतराव होलकर के भाई विट्ठू जी की हत्या, फिर जसवंतराव होलकर का पुणे पर आक्रमण, और पुणे पर आक्रमण के बाद में जो है बसीन की संधि, ये बसीन की संधि जरूर याद रखना, इकतीस दिसंबर 1802 वाली, और इस संधि के बाद से ही मराठा साम्राज्य पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। तो पेशवा बाजीराव द्वितीय के समय पर कुछ खास चीजें ऐसी नहीं थी जिसको बहुत डिटेल से आपको पढ़ना चाहिए, मगर ये मराठा पेशवाओं की कहानी थी। मराठा पेशवाओं की कहानी के बाद में अब जो एक चीज आप लोगों को बहुत अच्छे से तैयार करना है वो है मराठा रियासतें, ठीक है ना। अंग्रेजों के, क्योंकि अब हम जब आंग्ल मराठा युद्ध पढ़ेंगे तो उनको पढ़ने से पहले आपको मराठा रियासतें पता होनी चाहिए, कौन कौन सी मराठा रियासतें थी। आपको याद होगा कि पेशवा बाजीराव के समय पर मराठा साम्राज्य, मराठा संघ बना था और उस संघ को कई सारी रियासतों में बांटा था। छह रियासतें प्रमुख थी। एक है सतारा, सतारा में छत्रपति रहते थे, पुणे, पुणे में पेशवा रहते थे, ठीक है। ग्वालियर सिंधिया के पास में, नागपुर भोसले के पास में, है ना, बड़ौदा गायकवाड़ के पास में और इंदौर में होलकर रियासत। तो कुल मिलाकर के ये छह प्रमुख रियासतें थी हमारे मराठा साम्राज्य की। और इन रियासतों में इनकी स्थापना किस किस ने की ये आपको पढ़ना है। सबसे पहले सिंधिया राजवंश। तो सिंधिया राजवंश के बारे में आप लोगों ने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा तो थोड़ा सा चीजें समझ लीजिए। सिंधिया राजवंश की स्थापना राणोजी सिंधिया ने की थी। कौन ने की थी? राणोजी सिंधिया ने। और इनकी राजधानी मैंने बताया था कि शुरुआत में उज्जैन थी, मगर बाद में इन्होंने अपनी राजधानी ग्वालियर को स्थापित किया। महादजी सिंधिया इस राजवंश के सबसे महान प्रतापी शासक थे, जिन्होंने, जिनके समय पर सिंधिया राजवंश बहुत ताकतवर बनता है। 1803 में दौलतराव सिंधिया ने अंग्रेजों के सामने सरेंडर कर दिया। क्यों किया था उसके बारे में हम अभी आंग्ल मराठा युद्ध में पढ़ेंगे। इसके बाद में आता है भोसले राजवंश, जो नागपुर में थे भोसले राजवंश, जिसकी स्थापना रघुजी भोसले ने की थी और उन्होंने बंगाल और बिहार तक मराठा साम्राज्य को फैलाया था रघुजी भोसले ने, ठीक। गायकवाड़ राजवंश, जो कि गायकवाड़ वंश जो खासतौर पे हमारे गुजरात में था, मराठा सेनापति दबोजी परिवार के अधीन थे। दमा, दमाजी राय गायकवाड़ मराठा सेना के साथ साथ पानीपत के तीसरे युद्ध में भी लड़े गए थे और अंग्रेजों के खिलाफ भी लड़े थे। होलकर राजवंश, जिसकी स्थापना इंदौर में हुई थी, और अच्छा दब जो जो हमारे मल्हारराव होलकर थे उन्होंने इस वंश की स्थापना की थी, जिसकी सबसे प्रसिद्ध शासिका रही थी अहिल्याबाई होलकर। और अहिल्याबाई होलकर जो है दरअसल मल्हार राव के पुत्र खांडेराव की पत्नी थी, जो खांडेराव की मृत्यु के बाद और मल्हार राव की मृत्यु के बाद में शासिका बनी थी। इन्होंने <clears throat> इनका नाम इतिहास में दर्ज है शांति की नीति के लिए और धार्मिक कार्यों के लिए। अहिल्याबाई होलकर ने कलकत्ता से बनारस तक सड़क, बनारस का अन्नपूर्णा मंदिर या गया में विष्णु मंदिर बनवाया। काशी विश्वनाथ मंदिर की स्थापना भी इन्होंने ही कराई थी और रंजीत सिंह ने जिस पर बाद में सोने की परत चढ़ाई थी, ठीक। अब यहाँ पर हम आंग्ल मराठा संधि युद्ध पढ़ेंगे, उसके पहले एक टॉपिक आपको पढ़ना है, वो है सूरत की संधि। सन 1775 की ये संधि है सूरत की संधि, कि बंबई की अंग्रेजी सरकार रघुनाथ राव के बीच में हुई थी, जब रघुनाथ राव ने अपने भतीजे को मारकर ये भाग गया था। तो इस संधि में तय हुआ था कि अंग्रेज रघुनाथ राव को पेशवा बनाने में मदद करेंगे, इसके बदले में जो है मराठे बंगाल और कर्नाटक पर कभी भी आक्रमण नहीं करेंगे। तो सूरत की संधि आप लोग याद रखना, क्योंकि अब जो हम आंग्ल मराठा युद्ध पढ़ने वाले उसमें सूरत की संधि की बहुत बड़ी भूमिका रहेगी, ठीक। तो सबसे पहले थोड़ा रिवीजन कर लो। पहले पेशवा बालाजी विश्वनाथ, फिर बाजीराव, फिर बालाजी बाजीराव, फिर माधवराव, फिर नारायण राव, माधव नारायण राव और बाजीराव द्वितीय ये मराठा साम्राज्य के अंतिम पेशवा थे, ठीक। तो आप लोगों को मराठा पेशवाओं के बारे में सब चीजें पता हो गई हैं।
दोस्तों, इससे आगे की कहानी अब आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। अंग्रेजों ने कैसे इंडिया को कैप्चर किया, कैसे भारत में अंग्रेजी सत्ता स्थापित हुई, इन सब पर डिस्कस करेंगे आने वाली क्लासेस में। जुड़े रहिए मेरे साथ आधुनिक भारत की सीरीज में और समझते जाइए कैसे भारत गुलाम बना। अब हम गुलामी की कड़ी को पढ़ेंगे।